जै मातादी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 फरवरी और 21 फरवरी 2021 के तुला राशी फल के बारे में, तुला राशी के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों म हम जानेंगे, आपके जीवन से जुड़े हर शेत्र के बारे में, सिक्षा हो, स्वास्थे हो, आपका कारे शेत्र, आपकी नौकरी, आपका बिजनेस, प्रेम जीवन, आपका पारिवारिक जीवन, हर चीज के बारे में जानेंगे, तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोट के बारे में जान लेते हैं बीस फरवरी का जो दिन है ये शुकल पक्ष की अस्टमी तिथी है जो की दोपहर एक बज कर इकतिस मिनट तक रहेगी उसके बाद नवमी तिथी लग जाएगी और पूरा दिन और पूरी रातरी तक रोहिनी नक्षत्र रहने वाला है ये अच्छे के हिश्य भी योग बनने वाले हैं पूरा दिन सरवार्थ सिध्धी योग रहेगा और इसके अलावा पूरा दिन अम्रत सिध्धी योग भी रहेगा बहुत ही सुन्दर योग हैं चंद्रमा की इस तिथी कि यदि बात की जाए तो चंद्रमा इस पूरे दिन व्रशब रास तक उसके बाद दसमी दिथी प्रारम हो जाएगी, रोलनी नक्षत्र रहेगा सुबह 8 बज कर 44 मिनट तक, उसके बाद म्रगशिर नक्षत्र प्रारम हो जाएगा, इस दिन सुबह 5 बजे तक विश्कम नाम का योग बनेगा और पूरा दिन रवी योग बनेगा, चंद्रमा र आशी परिवर्तन होगा, और वो कुम्ब राशी में प्रिवेश करेंगे, जहां सूर्य विराजमान है, तो सूर्य के साथ यूदी करेंगे, इसके अलावा, बुद्ध ग्रह भी मार्गी होने वाले हैं, 21 फरवरी के दिन, तो ये दो ग्रहों में परिवर्तन हैं, और इनका प्रवहा भी आप अपने जीवन में अभी से देखना शुरू कर सकते हैं, तो ये थी ग्रह नक्षत्रों के इस्तिति और इने के आदाहर पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन है, ये आपके लिए किस तरह से लाबदाय करह सकते हैं, कहां-कहां आपको साथधानिया रखने हो होंगे, 20 फरवरी का दिन जो की दो महा योगों में है, बहुत अच्छे योग जो बन रहे हैं, और 21 फरवरी दो ग्रहों का राशी परिवर्तन हो रहा है, तो एक तो ये शनिवार का दिन तो यानि 20 फरवरी का दिन आपके लिए काम का प्रशर जादा रह सकता है, लेकिन का हमका प्रशर जादा रहने के बावजूद, आप अपने सभी कामों को आसानी से निप्टा पाएंगे, और आप अगर चाहते हैं किसी की मदद लेना, तो आपके जो साथ काम करने वाले हैं, यानि आपके जो सहकर्मी हैं, वो भी आपकी मदद के लिए तयार होंगे, करियर म राहू और चंदर की यूति हो रही है, जो अचानक से बदलाव लाती है, अस्टम भाव में, ये भी अचानक से बदलावो का है, तो करियर में बदलाव अचानक से होने वाले हैं, जो आपके लिए लाबदायक भी रहेंगे, कुछ ऐसी इस्तितिया निर्मित होंगी, कि अच्छे अफसर प्राप्त होंगे, आगे बढ़ने के अफसर प्राप्त होंगे, कुछ नए दोस्तों को बनाने का भी होगे, नए दोस्तों से मिल सकते हैं, नए दोस्त आप बना सकते हैं, कुछ चीजों का जरूर ध्यान रखें, जोखिम भरे काम करने से आपको बस पचन होगा ऐसी चीजों से थोड़ी सी सावधाने रखनी होगी यदि आपको लग रहा है कि आपके परिवार में किस कुछ लोगों के बीज में कोई अनबन है तो उनको खत्म करने का प्रयास करें कोई भी गलत फहमी का मुद्दा है तो उसको सुलजाने का प्रयास करें देखते ही उने सफलता प्राप्त की है उससे आपको खुशी होगी साथ में आपका साथी भी इस चीज़ से खुश होगा काम और सफलता को आप इंजॉय करेंगे परिवार के साथ अच्छा समय है और उस अच्छे समय का लाब उठाने से बिल्कुल भी पीछे नहीं हटना है वित्य स्थ अच्छे थी कि बात करें तो आर्थिक सफलता के दम पर आप अपने सपनों को साकार करने की हिम्मत रखते हैं तुला राशी शुक्र की राशी है और शुक्र का राशी परिवरतन भी 21 फरवरी को होने वाला है तो उनका प्रभाव भी आपके उपर इस दोरान रहेगा आप भी आप पूरा कर पाएंगे आपका मिजाज अच्छा होगा आपकी सोच सकारात्मक होगी तो इस सकारात्मक सोच के साथ अपने प्रयासों को जारी रखें जाहे वो आपके नीजी जीवन से हैं आपके करियर से हैं आपके वेपार से हैं जहां भी आप सफलता प्राप्त कर रहे हैं उनको जारी रखना है क्योंकि यह समय आपके लिए समझदारी से काम लेने का है आगे बढ़ने का है यहां शुक्र का व्रभाव होगा जो आपके सुक्स विदाओं में विरद्धी करेगा करियर में उच्छाल लेकर आ सकता है इसलिए जादा फोकस आपको रहना करना होगा अपनी लक्षों को हासिल करने के लिए बस पूरी लगन से काम करते रहें आप देखेंगे कि बहुत ही जल आप वहां पहुंच सकते हैं जहां पहुंचना चाहते थे अब लव लाइफ की बात करते हैं तो बात करते समय थोड़ी सावधाने रखें क्योंकि आपके पा नहीं कहा जा सकता है तो थोड़ा सावधाने रहते हुए करें सुधार करने की कोशिश होगी लेकिन जो दामपत्य जीवन से जुड़े हैं उनके लिए समय अच्छा रहेगा उन लोगों को बाहर किसी धार में किस थाल पर जाने का मौका मिलेगा कुछ मंदिर के आप अच्छी रहेगी लेकिन अपनी सिहत का जरूर ख्याल रखें समय पर खाना और पोस्टिक आहार लेना यह आपके लिए आतियुत्तम रहेगा तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है बाकि इस दिन 21 फरवरी के दिन बुद्ध भी मारगी हो रहे हैं आपके चौथे बाहों मे और यहां आपके लिए मकान और वाहन का क्रया विक्रया का योग बनता है क्रया का योग बनता है लेकिन पारवारे किस्तितियों में थोड़ी सावदाने रखनी होगी अपनी क्रोध पर नियंतरन रखना होगा अपनी वानी पर नियंतरन रखना होगा यानी लाब की उम्मि सक्रिय रहेंगे और समाज में पद प्रतिस्ठा भी बढ़ेगी विदेश यात्रा का योग बनेगा देशाटन का योग बनेगा कहीं यात्रा पर भी आप जा सकते हैं तो कुछ चीजों में तो बुद्ध बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे बस आपको सावधाने रखनी है अपने वानी पर अपने करोध पढ़ने अंदर रखेंगे तो ये बुद्ध का जो मारगी बुद्धुएं हैं ये कई तरह के लाव आपको दिला सकते हैं काफी अच्छा माहौल आपके लिए क्रेट कर सकते हैं तो दोस्तों और अदिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को स सब्सक्राइब करने और हमारी इस वीडियो को जदे जदे लाइक करें शेयर करें